वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हमारी 8 जनवरी की डेट है। आप में से जो भी students topic wise daily wise cover up कर रहे हो वो साथ साथ इन वीडियोस को देखते रहो। जिसको भी इसकी पीडीएफ चाहिए वो ये है हमारे नंबर्स, इन नंबर्स पे कॉल करके पीडीएफ को इजीली ले सकता है और साथ ही साथ डेली अपडेट्स के लिए टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हो। बाकी देखिए आज के हमारे ये हैं चार आर्टिकल्स एंड मोस्ट प्रोबेबली ये चारों आर्टिकल्स हमारे मेंस में काम आने वाले, मतलब प्रीलिम्स में इनका बहुत कम यूज है, लेकिन मेंस में आंसर राइटिंग में जीएस वन, जीएस टू में बहुत काम आएँगे। जैसे सबसे पहला है जुडिशरी में सैनिटेशन, न्यायपालिका में स्वच्छता के ऊपर, वुल्फ रीइंट्रोडक्शन एनिमल बेस्ड, बैंकिंग के अनक्लेम्ड फंड्स, फिर भारतमाला। ये वाला क्वेश्चन प्रीलिम्स में कई बार आ चुका है, ठीक है, लेकिन आज इसको हम कवर अप करेंगे थोड़ा सा मेंस के पर्सपेक्टिव से। जैसे फर्स्ट है हमारा सैनिटेशन इन जुडिशरी। आपको भी पता है इंडिया की जुडिशरी सिस्टम हमारी गवर्नमेंट का एक पार्ट होता है और वहाँ पर ये देखा गया है कि बिल्कुल भी सैनिटेशन फैसिलिटीज पे ध्यान नहीं दिया जा रहा। और ये सैनिटेशन का मतलब ये नहीं है कि उनको जो है कंफर्ट मिले, यहाँ पर जो बेसिक बेसिक बातें होती है ना, डिग्निटी, इक्वालिटी और बेसिक ह्यूमन राइट्स, आप बात को समझो, ये टॉपिक डिग्निटी और इक्वालिटी पे बेस्ड है। तो आज के टाइम पे सुप्रीम कोर्ट के रिसर्च एंड प्लानिंग की जो रिपोर्ट आई है उसमें ये पता चलता है कि जितने भी हमारे कोर्ट के कॉम्प्लेक्सेस बने हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट ने बाकी कोर्ट्स के लिए भी यहाँ पे रिपोर्ट निकाली है जिसमें ये पता चला है कि विमेन के लिए सेपरेट टॉयलेट्स भी नहीं है। 20% डिस्ट्रिक्ट्स में ऐसा देखने को मिला है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं ना, सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है और फिर लोअर कोर्ट है, लोअर कोर्ट या फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, वहाँ पे सेपरेट टॉयलेट्स भी नहीं है विमेन के लिए। और अगर विमेन के लिए टॉयलेट्स हैं तो वहाँ पर सिर्फ 6.7% ही ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे sanitary napkin vending machines available है। सो आप ये कह सकते हो कि विमेन के लिए या फिर बाकियों के लिए जो वॉशरूम्स की सुविधा है वो सेटिस्फैक्ट्री कहेंगे, क्योंकि कईयों में डोर्स नहीं है, कई में वाटर सप्लाई सही नहीं है, ठीक है। कई जगह पे ऐसा है कि मेल और फीमेल के लिए बोथ के लिए कॉमन वॉशरूम बना दिया गया है, ठीक है। कई जगह पे ऐसा देखने को मिला कि जजेस को बोलना पड़ता है स्वीपर्स और क्लीनर्स को, यार कि साफ सफाई कर लो, तुम इस चीज की सैलरी ले रहे हो सरकार से, जरा साफ सफाई थोड़ी बहुत देख लो, ठीक है। उसके बाद एक तो ऐसा भी देखा गया है नागालैंड के पेरिन जिले में कि वहाँ पर स-, पूरे रख रखाव के लिए, सब कुछ साफ सफाई के लिए एक ही शौचालय का सारा कुछ देखना पड़ता है उस एरिया में।
ठीक है, एक ही एरिया में देखना पड़ता है, मतलब एक ही वॉशरूम है वहां पर। तो ये प्रॉब्लम्स जो है वो ज्यादा देखने को मिल रही हैं सैनिटेशन की। और सेपरेट टॉयलेट नहीं होगा तो वही है, जेंडर इक्वालिटी पे फर्क पड़ेगा, फीमेल की एक रिप्रेजेंटेशन डिक्रीज होगी, पार्टिसिपेशन थोड़ा सा कम हो जाता है। मैं ये नहीं कह रही इससे बिल्कुल ही कम हो जाता है, लेकिन कुछ थोड़ा बहुत इससे फर्क भी पड़ता है। तो बेसिक बात यह है कि ये जरूरी है। और साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए भी शौचालय की भारी कमी का खुलासा किया गया है इसके अंदर। और ये बोला गया है कि सबसे पहली चीज तो इस पूरे में फंड्स के लिए जो सेपरेट टॉयलेट्स होते हैं वुमेन के लिए, पहले तो सबसे पहले वो बनवाओ। ट्रांसजेंडर हो गए, सेपरेट टॉयलेट्स ये बनवाने की जरूरत है, सैनिटरी नैपकिन्स लगवाने की जरूरत है, और क्लीनलीनेस को इतना इतना सही रखने की जरूरत है ताकि इजीली सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल हो जाए। तो एक साफ सुथराई रखने की बहुत जरूरत है। और इसी का पूरा ऑडिटिंग करो, कौन पर्सन यहाँ पे कैसे है, स्वीपर्स का क्या काम है, मतलब प्रॉपर हर चीज के ऊपर वेरिफिकेशन रखने की पूरी पूरी जरूरत है। समझ गए भाई? तो ये फर्स्ट आर्टिकल सैनिटेशन पे था, इससे हमारे प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, ज्यादा से ज्यादा इस रिपोर्ट पे बन सकता है जो आपके दो तीन मैंने फैक्ट्स बताए हैं यहाँ पर रिपोर्ट्स के, पॉइंट नंबर वन एंड टू जो डेटा बताया है ट्वेंटी परसेंट और सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट, ज्यादा से ज्यादा इस पे बनेगा, बाकी और ज्यादा नहीं बन सकता। ठीक है, सेकंड आर्टिकल है हम लोगों का wolf reintroduction project. Wolf reintroduction project यहाँ पर जो है गुजरात की सरकार कह रही है कि हम लोग जैसे अभी तक आप चीता लेके आ रही हो, आप बहुत सारे और चीजों को भी लेके आ रहे हो, तो अब हम यहाँ पर वुल्फ को भी री इंट्रोड्यूस करवाने वाले हैं। वाइल्ड बोर्स, नील गाय को यहाँ पर हम लेके आएंगे, जो भी हमारी फार्मर्स की क्रॉप, अ, जो है यहाँ पे खराब हुई है इसकी वजह से, क्योंकि नील गाय की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है जिसकी वजह से फार्मर्स को बहुत नुकसान झेलने को मिल रहा है। तो उसके लिए हमें वुल्फ को रीइंट्रोड्यूस करवाने की जरूरत है और बाहर की कंट्री से मतलब यूएसए से यहाँ पे बुला के सॉफ्ट सॉफ्ट रिलीज कराया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर सॉफ्ट रिलीज की एक फैसिलिटी यहाँ पे बनाई गई है बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, फाइव वुल्फ्स यहाँ पे लेके आए जाएंगे जूनागढ़ में। जूनागढ़ कहाँ है? गुजरात में। ये वही जगह है जो भारत में शामिल होने से रियासतों में मना कर रहा था, ये वही जगह है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। वुल्फ्स को वहां पे पोल्ट्रिंग और वो सब सिखाना पड़ेगा कि भाई उनको फ्लेश ही सिर्फ खाना होता है, अपने शिकार के पंख और आंतों को छोड़कर केवल उनका मांस ही खाना होता है। ये सब चीजें जो है वो उन्होंने यहाँ पे उनको सिखाएंगे और यही आगे बोला गया है कि भाई उनको ये सारी चीजों के बारे में बताया जाएगा। तो इसके इम्प्लीकेशन और इसका इम्पैक्ट भी कुछ ऐसे ही पड़ने वाला है। ठीक है, तो गुजरात में वुल्फ री इंट्रोडक्शन की जाएगी। अब जैसे जैसे इसको री इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा, इसमें जो जो और नए पॉइंट्स होंगे that I will tell you जब हमारी अपकमिंग क्लासेस आएंगी। I will tell you कि what exactly is this wolf reintroduction programme. अभी तक तो सिर्फ यही बात किया गया है कि इस तरीके से किया जा रहा है। ठीक है, ग्रे वुल्फ्स को लेकर के आएंगे यहाँ पर इंडिया में।
तो एक बस अभी तो आपको ये दिमाग में रखना है, गुजरात यहाँ पे लेकर के आएगा। कैप्टिव ब्रेड के वुल्फ्स होंगे, कैप्टिव ब्रेड, ठीक है। वुल्फ्स आपको पता है कि डॉग फैमिली के सबसे बड़े मेंबर्स होते हैं, जो कि एकदम झुंड में रहते हैं, और सबसे ज्यादा ये डियर, मूज, इनको ही जो है वो कैप्टिव, कैप्टिवेट करते हैं, मतलब कि उनको ही सिर्फ शिकार में लेके आते हैं। इंडिया के पास वुल्फ की दो सब स्पीशीज हैं, एक तो है ग्रे कलर की वुल्फ और एक है हिमालयन या तिब्बतन वुल्फ, ठीक है। ज्यादातर वुल्फ आपको गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, जो वेस्टर्न साइड का रीजन है वहाँ पे ज्यादा मिलेगी। लेकिन जो हिमालयन वुल्फ है वो ऑब्वियसली हिमालय के रीजन में मिलेगी, जैसे कि लद्दाख, लाहौल, स्पीति, इन रीजन्स में आपको देखने को मिलेगी। आईयूसीएन के स्टेटस में जो है हिमालयन वुल्फ काफी डिग्रेड हो गई है, तो वल्नरेबल है। ओके, तो इस तरीके से ये एक याद रखिएगा आर्टिकल पूछा जा सकता है। तीसरा आता है बैंक के अनक्लेम्ड फंड्स। यहाँ पर हमारी जो आरबीआई है जो हर बार यहाँ पे काम करती है, और वैसे भी अब मार्च आने वाला है, एंड होने वाला है, तो उस टाइम पे भी काफी सारी चीजें अब रिलीज की गई हैं। उसमें ये बताया गया है कि आरबीआई ने जो भी हमारे अकाउंट्स हैं, ये बोला है कि भाई अब आप जितने भी हमारे अकाउंट्स हैं बैंक में उसको इनऑपरेटिव, जहाँ पे कुछ कोई खाता नहीं चल रहा है, अनक्लेम्ड है, उसको कोई लेने नहीं आया है, डिपॉजिट्स अनक्लेम्ड है, तो यहाँ पर उसको आप यहाँ पे पूरी एक रिसर्च निकालो और चेक करो। इनऑपरेटिव है, निष्क्रिय है, इस पर कोई नहीं आ रहा है, और अनक्लेम्ड है, उस पर कोई लेने नहीं आ रहा, तो यहाँ पर कोई ट्रांजैक्शन अगर हुआ ही नहीं है दो साल से, ठीक है, तो अब उसका जो फायदा है बाकी लोगों को पहुँचाने की जरूरत है। ऐसे होता है ना कई बार कई लोगों की डेथ हो जाती है और बैंक में पैसा है वो पड़ा ही रह गया, कई लोगों को पता ही नहीं होता है क्या चल रहा है। तो इस तरीके के जितने भी अमाउंट्स होते हैं वो सब यहाँ पर हमें देखने की जरूरत है, ऐसा इसमें बोला गया है, ठीक है। तो अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स वही होते हैं जो कि दस सालों से ज्यादा कुछ यहाँ पर उनपे डिपॉजिट नहीं हुआ, कोई सेविंग नहीं हुई, कोई करंट नहीं हुआ, उसमें बैलेंसेस बने हुए हैं, ठीक है। दस मेचोरिटी से दस साल तक उस पर कोई नहीं हुआ है। ऐसे देखा गया है कि एक से डेढ़ लाख करोड़ ऐसे अराउंड अमाउंट है जो कि इनऑपरेटिव बैंक अकाउंट में रखे हुए हैं, और अनक्लेम्ड भी इतना अमाउंट उसमें पड़ा हुआ है मार्च दो हज़ार तेईस के हिसाब से। तो आरबीआई ने इसके ऊपर गाइडलाइंस अपने रिवाइज करते हुए बताया है कि अगर इस तरीके का कोई भी है तो उसको एक रिव्यू करो। अब आ, मार्च आने वाला है तो इसके लिए पूरा एक तरीके से बिठाओ और रिव्यू कर लो अपना पूरा इसके ऊपर मैटर, ऐसा बोला है। और बैंक को कम्युनिकेट करो, लोगों को जो भी डिपॉजिट होल्डर हैं, जो भी आपको लगता है उनको मैसेजेस भेजना शुरू करो, अलर्ट मैसेजेस भेजो कि अगर आप यहाँ पर नहीं करोगे, आपका केवाईसी भी नहीं होगा, आपने कुछ नहीं किया हुआ, तो आपको यहाँ पर सीधी सीधी सी बात है, अब आपको क्या कर दिया जाएगा, यहाँ पर इनऑपरेटिव डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है भाई। तो इस तरीके से बोला है। कस्टमर ने यहाँ पर जो कर रखा है, कस्टमर इंड्यूस को यहाँ पर इनऑपरेटिव कर दिया जाएगा, ठीक है ना। जीरो बैलेंस अकाउंट्स हैं, इसमें वो नहीं आएंगे जो कि जीरो बैलेंस से खुले हैं या फिर स्टूडेंट्स जो स्कॉलरशिप्स लिए हैं वो इसमें नहीं होगा। जो बाकी जो करंट और सेविंग्स होते हैं सिर्फ उन्हीं को यहाँ पर देखा जाएगा, ठीक है। तो ये वाला एक समझ में आया, क्लियर हुआ कितना टाइम के लिए होता है। और अगर आप मान लीजिए इनऑपरेटिव आपका बैंक था और उस पर आपने फिर से, अ, जो है उसको दोबारा से रीएक्टिवेट करा लिया तो उसके लिए ऊपर आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा, रीएक्टिवेट करने का कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए है यहाँ पर ये चीज सर। ये इससे क्या होगा, हमारी जो फ्यू-, जो कस्टमर सर्विस है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी, फ्रॉड बचने शुरू हो जाएंगे और जो अमाउंट बचा उसको सही तरीके से यूटिलाइज हो जाएगा और कम्युनिकेशन बढ़नी शुरू हो जाएगी। ब-, मतलब बताना शुरू कर देंगे ना कि भाई आपके यहाँ पर अमाउंट ये है, ऐसा है, वैसा है, ये करना है, वैसे करना है। तो ये चीजें हैं इसके अंदर, ठीक है ना। इस तरीके से पूरी की पूरी एक जो स-, सर्कल है, साइकिल है, वो यहाँ पे पूरी कंटिन्यू होगी, बहुत अच्छे तरीके से वर्क करेगा। तो ये एक रिपोर्ट निकाली थी और ये रिपोर्ट निकालनी आज के टाइम पे बेहद जरूरी भी थी, राइट एवरीवन। लास्ट आर्टिकल है भारतमाला के ऊपर। आप सभी को पता है भारतमाला मैंने कई बार अपने नोट्स में और अपने वीडियोस में एक्सप्लेन किया है। भारत मतलब हमारे इंडिया को माला के रूप में जोड़ना, और माला के रूप में जोड़ा कब जा सकता है, जब रोड्स आपस में जुड़ जाएंगे। जैसे एक प्रोजेक्ट होता है सागरमाला। सागरमाला मतलब ओशंस को जोड़ने का, जितने भी हमारे पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं, उनको जोड़ना। ऐसे ही भारतमाला है। भारतमाला हमारे रोड नेटवर्क को इम्प्रूव करने का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था। इसमें ये बोला था कि भाई जितने भी पैसेंजर मूवमेंट होगी, ब्रिजेस बनाएंगे, जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर में गैप आ रहे हैं ना, उसको यहाँ पे सही करेंगे। काफी सही भी किया गया है, लेकिन जितना विजन था उतना विजन के अकॉर्डिंग काम नहीं हुआ है। स्टार्टिंग में बोला गया था 2015 में कि 4 लेन के हाईवेज बनाएंगे और 31 जुलाई को शुरू किया था 550 डिस्ट्रिक्ट को जोड़ने का, जिसमें flyover, overpass, bypass, ring road, jam को फ्री करना, कॉरिडोर्स बड़े बनाना, ब्रिजेस, टनल्स बना के जो है एक रास्ता आसान कर देंगे। बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई थी, 5.35 लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट की गई थी सिंगल आउटले सिर्फ रोड कंस्ट्रक्शन में, ठीक है। ज्यादातर इसका फोकस था बेंगलुरु, पुणे, हैदराबाद, जयपुर, दिल्ली, इन जगह पे। तो सही था। हमारा जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है, जो चार सिटीज को मेन जोड़ रहा है, दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, सॉरी चेन्नई और कोलकाता, इनको जोड़ने का जो प्रोजेक्ट था, ठीक है, इसके लिए किया गया था कि भाई गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में जोड़ेंगे, नॉर्थ साउथ वेस्ट कॉरिडोर्स को जोड़ देंगे, चोक पॉइंट्स को जोड़ देंगे, जितने भी बाईपासेस, रिंग रोड्स हैं, सही है, ताकि इन सब एरियाज में जो ट्रैफिक होता है ना उसको रिड्यूस कर सके, ठीक है, एक वाटरवेज इंप्रूव हो जाएगा। तो भारतमाला जो प्रोजेक्ट था, मैंने कई बार अपने वीडियोस में ये बताया था, ये प्रोजेक्ट बहुत बड़ी एक इन, इनविजन से सो-, सोचा गया था, लेकिन ये अभी जो है पहली बात तो इसमें डिले आ गया। सबसे पहला डिले इसमें आया कोविड की वजह से, कंप्लीट हो जाना था इसमें फर्स्ट फेज इसका 21-22 में, लेकिन अब कोविड आ गया बीच में, उसकी वजह से ये पूरा 27-28 तक चला गया, बिकॉज हमारा काम ज्यादातर कहाँ चला गया, कोविड के लिए चला गया। 2023 तक आते आते 15,000 से ज्यादा किलोमीटर कवर होना था, अभी तक इसका सिर्फ 42% ही कंप्लीट हुआ है।
ठीक है, अब ये भी प्रॉब्लम है कि लैंड एक्विजिशन भी हो रहा है, भूमि अधिग्रहण सरकार को करने में समय लग रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो इसका पैसा है वो और ज्यादा बढ़ गया है, तो डिले इसके होने की वजह से जो है कॉस्ट बढ़ रही है और साथ ही साथ प्राइसेस भी तो चीजों के बढ़ रहे हैं। अब जो रोड बनाने में जो चीजें चाहिए, पैसा चाहिए, उसका अमाउंट यहाँ पर इंक्रीज होता जा रहा है। अब इसके लेंथ भी यहाँ पर हमने सोचा है कि इंक्रीज करेंगे और काफी सारा सोचा था कि एक फेज में कंप्लीट हो जाएगा, बट वो हुआ नहीं है। तो एक ऐसा ही प्रोजेक्ट भारतमाला है। ठीक है, क्वेश्चन इसके ऊपर जीएस थ्री में बन सकता है ज्यादा, क्योंकि इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा भारतमाला का यहाँ पे बन सकता है। ठीक है भाई, चलो आज का यहाँ पर हम लोग क्वेश्चंस देख लेते हैं कि इंडिया की एनर्जी की डिमांड और सीओ टू के एमिशंस का क्या इम्पैक्ट है आपस में। तो देखो भाई, एक सबसे बड़ी एजेंसी है एनर्जी के ऊपर जिसका नाम है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी। उनके अनुसार भारत में जो है बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ने वाली है एनर्जी की आने वाले तीस सालों। बिल्कुल ठीक बात है। और इन-, क्योंकि इंडिया में ग्रोथ होगी और इंडस्ट्रियल सेक्टर जो होगा वो यहाँ पर दो हज़ार तीस तक आते हैं तो थोड़ी कम सीओ टू को एमिट करेगा। और जो कार्स होंगे, पैसेंजर कार जो हम लोग लेके जाते हैं डेली, वो सब भी यहाँ पर कम एमिशन करेंगे। तो ये चीज बताई है, ठीक है ना। इन्होंने ये भी बोला है कि सोलर पीवी जो है, सोलर के जो अमाउंट यहाँ पे लेके के आए गए हैं, वो यहाँ पर नई जनरेशन में एक बेटर अपॉर्चुनिटी हमारे लिए लेकर के आएँगे। ठीक है, सोलर पीवी का मतलब है photovoltaic system. Photovoltaic system solar PV होता है जिसमें एक इलेक्ट्रिक पावर सिस्टम होता है जिसमें सोलर एनर्जी को आप इस्तेमाल कर सकते हो। फोटोवोल्टिक्स आपने देखा होगा ना, घरों में ऐसे बड़ा बड़ा सा आ, वो लगा होता है, जाल टाइप रूफ सा लगा होता है सोलर एनर्जी को ट्रैप करने का, उसे कहते हैं फोटोवोल्टिक सिस्टम। ठीक है भाई, तो ये है क्वेश्चन। अगला बढ़ते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन की तरफ, वो है F S S A I. जरूर सुना होगा आपने, food safety and standards authority of India, F S S A I, जो कि यहाँ पर आपने देखा होगा कोई भी आप आइटम लेते हो, ब्रेड, बिस्किट, कुछ भी लेते हो, उसके पीछे एक सिंबल ऐसा बना होता है, उसे कहते हैं हमारे भारत का सबसे बड़ा, जो कि फूड से जुड़ी हुई चीजों को देखता है। जैसे पूरे वर्ल्ड में एफ ए ओ देखता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ये तो वर्ल्ड के लिए हो गया। अपने इंडिया के लिए F S S A I है जिन्होंने क्यू आर कोड्स को लॉन्च किया। आपको पता है क्यू आर कोड्स तो क्या होते हैं, सभी स्कैन करते हैं सारा समय। तो क्यू आर कोड्स बनाए ताकि आप सभी को या सभी व्यक्तियों को जो फूड पे लिखी हुई इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे मिल सके, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि दृष्टि बाधित है, जिनको दिखाई नहीं देता है या फिर प्रॉब्लम है देखने में, उनके लिए बार कोड्स है। ठीक है, आप स्मार्टफोन से क्यू आर कोड को आराम से स्कैन करो, आईफोन से करो, नॉर्मल फोन से करो, एंड्रॉइड से करो, वो आराम से स्कैन करके आप पूरी इन्फॉर्मेशन वहाँ से रीड कर सकते हो, ताकि उस प्रोडक्ट की आपको सारी डिटेल मिल जाए, इंग्रेडिएंट्स क्या है उसके अंदर, उसमें एलर्जी किससे हो सकती है, कब बनी थी, कब एक्सपायर होगी, हर एक चीज की इंफॉर्मेशन आपको इस पूरे के पूरे कोड से इजीली अवेलेबल हो जाएगी। समझे भाई?
तो ये था आपको जो लर्न करना है। और बाकी आज का मेंस का क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन नंबर वन पे आधारित है, जिसमें इंडिया की एनर्जी डिमांड्स के ऊपर आपको एक्सप्लेन करना है। आपको पहले तो ये बताना है कि इंडिया की एनर्जी डिमांड किस प्रकार से है, और फिर ये बताना है कि आईईए ने क्या प्रोजेक्शन करी है, और अगर हमें कभी भी एनर्जी की डिमांड्स को मीट करना है तो हम लोग किस प्रकार से उस डिमांड्स को मीट कर सकते हैं, वो एक्सप्लेन करना है आपको। ठीक है, बहुत डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। आप लोगों को मैंने कई बार वीडियोस में अपनी इस वाले आंसर को कई बार एक्सप्लेन किया है कि क्या है, क्या चीज है। ठीक है, तो ये पूरा इस तरीके से आपको एक एक्सप्लेन करते हुए चलना है, तो इतना डिफिकल्ट आपको नहीं लगेगा ये वाला। इसको आप एक बार ट्राई कीजिएगा क्वेश्चन को। ठीक है, और कोशिश कीजिए कि जितने भी आपसे क्वेश्चन यहाँ पे करवाए जा रहे हैं वो आप लोगों को पूरा आता हो, समझ में आए, और इनको नोट करते रहो और टेंशन नहीं लो, डेली वीडियोस आएंगी। ठीक है, जो भी बच्चे कह रहे थे कि मैम डेली वीडियोस का है, तो देखो आएंगी। और study for civil services के मेन चैनल पे प्लेसेस इन न्यूज का आर्टिकल भी आ चुका है। ठीक है, प्लेसेस इन न्यूज नवंबर और अक्टूबर के अपलोड हो गए हैं, और अभी ही बस अब दिसंबर के भी अपलोड होने वाले हैं। आप लोग दिसंबर के भी करंट अफेयर्स को, प्लेसेस इन न्यूज को कवर करिएगा। ठीक है, बहुत फायदा मिलेगा इन करंट, इन सब को कवर करने पर। ठीक है, उससे क्या है ना कि हमारे जितना भी चीजें हैं सारी कवर होती जाएंगी, तो अपने को बहुत इजीली सारी चीजें समझ में आती जाएंगी। ठीक है ना, तो अपना पढ़ना शुरू करो, अच्छे से सारी चीजों को लर्न करो और कोशिश करो कि हर चीज को आप लोग नोट करते रहो, लिखते जाओ, लिखते रहोगे, नोट करते रहोगे तो इजीली सारी चीजें क्लियर भी होती रहेंगी। ओके then, bye everyone, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, कंप्लीट करते हैं इसके बाद आगे के क्वेश्चंस को।